अरे दिल्ली पुलीस का भी पैसा जमा है दिल्ली पुलीस का भी पैसा जमा है मैं बता रहा हूँ ना 13 करोड़ों सारे लोग आपको बता रहा हूँ मंत्री विधायक सांसाद सबका परिवार पैसा जमा किया जी कांग्रेस है बीजे पीए सबको दिये मोका लेकिन सबने बनाया बोका दोजार चोबीस में देखिएगा सहरा वाला मारेगा चोपा ही चोपा मोदी जी उमीद है उमीद उनसे नहीं है अपना बाप घर से देंगे क्या की जारा के मत दाता नहीं एँ मौदी जी को बोट नहीं देते क्या लगता है उमीद है जो पैसा आप लोग का है उसमें वह पैसा मिलेका बच्चियों की शादी हो गया जो लोगों ranges का बातों को सुनना पड़ेगा राष्ट धर्म का सबसे बड़ा निर्माता किसी को मानता हूं तो वह है नौजवान और जो आज हाथों में पत्रकारता जगत को ले करके समाज में हो रही बुराईयों को प्रतक्च रूप से दिखाने का साहस कर रहा है नमश्कार मैं हूं सेफ आप देखर रहें दिल्ली में है और दिल्ली में जंतर मंतर पर खड़े हैं और देश के अलग अलग तोने से तमाम लोग आये हुए है जो इन्वेस्टर्स है जिन होने सहारा जैसे संस्थानों में अपना पैसा जमाकिया तिन तमाम चीजों को ले करक 2024 का एलक्षन नजदीक है ऐसी में तमाम पार्टिया लोगों का अपने तरफ आक्रिशित करेगी लेकिन जिन लोगों ने इन्वेस्ट किया सहरा जैसी संस्थाओं में क्या उनका पैसा आएगा या नहीं आगा इन तमाम चीजों पर हम लोगों से बात करेंगे लेके रहेंगे पैमेंट तो लेके रहेंगे मैंने दिया है हम लोगों ने कोई चोरी करके पैसा नी जमा किया हमने अपने मज़़ूरी करके पैसा जमा किया है साथ ही साथ मैं बता दे रहा हूं कि मैं जो पैसा जमा किया हूं वह गरीबों का पैसा है अपने बचों का पेट क आपने सुक्सांती को बंग करके पैसा जमा किया हूं लेकिन अगर यह लोग मैं बता रहा हूं हिंदु-मुस्लिम-शीक-षाई यहां पर जाती के बात ना करें सरकार हिंदु-मुस्लिम-शीक-षाई जो पईसा दिये हैं जोड़ के लेंगे पाई-पाई हम लोगों का यही जिस पर आड़न में जमा किया उस पराँ से लोटा दीजिए यहां पर जंदर मंतर में जो है पूरे देश के मैं बता रहा हूं ना पूरब से ने पॉरफ से ना उत्र से ना टच्छिन से सिरफ वाहिसाई लिए और पाइस मेरा पैसाभ पाईसाशा नहीं कर दिदा में बता एक यह हरित्वार में में जाकर कि साधी तेज के नौ मेह पैसा एगा नो मैहाँ मैं बच्चा पईदा हो जाता है लिकिन मेरा पैसा नहीं आया मैं पूरी तरह से जो भी सहारा में जो भी जमा करता है निवेशक है और जो भी अभी करता है तमाम लोगों को हम बोल रहे हैं कि बाहर निकलो और अपना पैसा लेकर जाओ आज जो जबहाँ जी यहां पर इसका जमा किया जो काम करते थे उन्हों ने क्या किया कि उस पर आज गाउं के लोग चड़े हुएं कि तुम पैसा कहां पर ले गिया मेरा पैसा दिलाओ और नहीं तो मैं आप पर जो ऐसा फायर करूंगा अभी चार हजार हमारे साथ ही जो है सो अभी आत्म हत्या कर चुके हैं यह दबाव में अमीज शाजी ने कहा तो 45 दिन में मिल जागा क्या भी तक 45 दिन नहीं आए आरे एकर कौन दिन होता 24 घंटा का होता कि चार महिना में एक दिन में होता हो पते नहीं चलता है आज से हम लोग करणोलोजी लगाएं न हम लोग 13 करोडन हैं जमा करता अगर 14 की बात करेंगे तो हम लोग 15 करोड यहां पर 2 बचा के साथ हो के कि जाएना पडेगा ने तो साती पर चार के लेंगे तो लाएंगे पैसा जमाा पुरे भारत का जितने भी है जो भी यहां पर रहने वाले लोग जितने एक अरब 35 करोड जनता जो है उनका कहीं कहीं यह 13 करोड सारे लोग आपको बता रहा हूं मंत्री विधायक सांसद सबका परिवार पैसा जमा किया जी और पूरा पुलीस का ये परसाशन का ये सबका पैसा वो लोग भी सोच रहे हैं कि बहुत बढ़िया अच्छा किया कि मनो जात सबको ये लोग को कंग्रेस है बीजेपिय सबको दिये मौका लेकिन सबने बनाया बोका दोजार चोबीस में देखेगा सहरा वाला मारेगा चोब का ही चोबगा जो जो इसने पैसा दिलवा दिया दिलांगे तो तो उमीद है उमीद उनसे नहीं है आपना बाब घर से उनको समझ में नहीं आ रहा है कि हमारी जंता जो यह पुलते गरीब गरीब को एक ही जाती होता है को जाती नहीं होता सिरफ गरीब एक जाती है तो आमित्सा जमा किये हैं क्या मोदी जी जमा किये हम लोग गरीब लोग पैसा जमा किये हम लोगों को पैसा दे दो भाई सीथा स सरकार का सुझ नहीं है सरकार है का लिए कि गारंटी कि गारंटी जो है वह बोटर नहीं है मोदी जी को बोट नहीं देते हैं मद्धप्रदेस में और भी तीन राज्यों में दिये थे सहरा के पीड़े तुहां भी हैं लेकिन आज मोधी आँखों के पट्टी बांद कर बैटे हैं लेकिन सहरा के आम नमज नवेसक की परिशानी को नहीं देख पा रहे हैं इतनी गहरी है के 4000 एजन्ट हमारे जो हात्मदा कर लेते हैं पेट्रोल डाल लेते हैं ट्रेन की पट्री पर खत्म हो जाते हैं आज लाकों बेटी थेस्का जब्लों को नहीं मिल पा रहे हैं तो इसके लिए तो दोसी मोधी जी का है और मोधी जी से ही मंग करेंगे देखिए चाड़क जी ने बोला है कि 15 लाक आपके खातों में आएगा वही जुमला है हमिस्था अगर अपनी बात पर काइम है और मर्द की जुवान है तो अपनी बात पर काइम रहे और हमारा उद्देश दसजार की खेरात और भीक नहीं है और ना हम सुपरोतराज से खेरात भीक मांग रहे हैं ना हम अमिस्था से खेरात भीक मांग रहे हो ना मोदी जी से खेरात भीक मांग रहे हैं बेलकुल अपने हक के अपने कुन पसीने की और अपने बच्चों के भविस्ट के पैसे मांग रहे हैं जो इनको देना पड़ेंग देखे भारत की सरकारों को देश की करोडों निवेसकों की बातों को सुनना पड़ेगा अगर जंतर मंतर पे हम सभी साथी अपनी पूरी तैयारी के साथ भारत की सरकार तक अपनी बात पहुचाने में सफल रहे तो मज़े आसा और विश्वास है कि देश की सरकारों को गंभी जाएगी या तो मानते हैं और हमानते हैं कि हर हाथों में एक पत्रकार है और उसमें हमारे कुछ ऐसे नौजवान साती आप जैसे लोग करांतिबीर साती हैं इस उम्र में जब आपको अपने परिवार के और अपने जीवन के सामाजी कुद्धियों को और आर्थी कुद्धियों को बढ़ाना चाहिए आप देश के बारे में आप समाज के बारे में सोच रहे हैं आप समाज की कुरितिया समाप्त हो इसके बारे में आपने एक वीड़ा उठा लिया अगर मैं राष्ट धर्म का सबसे बड़ा निर्माता किसी को मानता हूं तो वह है नौजवान और जो आज हाथों में पत्रकारता जगत को ले करके चाहस कर रहा है मुझे लगता है बहुत कलेजे वाला हूं कलेजा वो नहीं कि हम हाथों में हथियार उठाके बारट पे जाके लड़ा ले calle hadah यहा है कि हाथों में माइक लेके किसी को चछ के साथ खड़े होकर बोलने को विबस कर दे और उसके तमाम जूटकों को बे नका साहन करना चाहिए और तमाम ऐसे लोग जो हैं जो आप जैसे नौज़मान साथी हैं जो समाज के लिए कुछ करते हैं और सच को उठाते हैं मुझे लगता हर व्यक्ति को चाहे यही प्लेट फार्म ही क्यों ना हुआ चाहे विरुजगारी का मुद्दा हो, समाजिक मुद्दा हो, आर्थिक मुद्दा हो, गरीब बच्चों के लिए आवाज उठाते हों, या फिर भरष्टाचार के विरुद में आवाज उठाते हों, हिम्मत और साहज तो आपने किया है, उनको प्रमोट करना चाहिए, उनके चैनलों को आगे बढ़ाना चाहिए, उनको सब्सक्राइब करना चाहिए, और उनके चैनल को इतना बढ़ा बना देना चाहिए, कि आपकी एक खबर हो, और देस भर के लोगों को सुने, ऐसे तो लूट ले रहे हैं तमाम बड़े चैनल वाले लूट के करोड़ों अर्वों आप मजबूत रहेंगे तो हमसे नहीं मांगेंगे हम तो इसे मांग करके आंदोलन कर रहें तो हम सभी साथियों से निवेदन भी करेंगे कि आप लोग भी इनकी मदद करिए और इनके यूटूब चैनल को भी आगे बढ़ाई चालिए बहुत बहुत शुक्रिया तो अभी हम पैसे देंगे आखिर कब तक इनका पैसा में लगाई इसे तमाम खबलों के बड़ रहें निए माजान की आपको